एलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने जारी हूँ एक गोड़िया सा फेस पैक जो आपकी स्कीन को बनाएगा बहुत ही चमकदार जी हाँ तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर मैंने तीन चार इस्टोवेरी लिए अभी विंटर का सिजन चल रहा है तो इस्टोवेरी ब चिल्के का फेस पर बहूत अच्छा ग्लो करता है आप औरेंच की चिल्के को ऐसे ही हानी की साथ पीस के भी लगा सकते हैं तो इससे भी बहुत अच्छी स्कीन क्लीन हो जाती है तो चलिए यहां पर शेंण की तो इसमें थोड़ moi तोर्ष Pourquoi ऐस से और यहां के लिए हम औरेंज की की पीस में टाल दींगे है और इनको बारी परिख कुड़े करके अरामसे i sudah 3 कलिया हम इसके सिर्टस निकालगे करेंगे क्योंकि सीड्स से हमारे इस्की कराब हो सकती है तो इसलिए हम सिर्टस कींप करते हैं ुट करो हमारी कोnoise बेर कुल भहीं सा पेस्ट बनाना है जोकि हम मिक्सी के जार में पीछने वाले हैं अब हमारा या पेस्ट रेडी हो चुका है इसको आप छान भी सकते हो बत यहां पर मैंने इसको च्छानना नहीं है इसमें से जो मुट्री टुकड़े हैं मैंने इसको अलग निकाल दिया है अब हमारा पेस्ट रेडी है अब इस पेस्ट में से हमारे को वन फोर्थ पेस्ट हमारे को इसको अलग से निकालना है इस पेस्ट का हमारे को क्या करना है यह मैं वेप भी आपको बता रही हूँ इस वाले पेस्ट से हमारे को हमारे चेरे पे 5 मिनिट के लिए मसाज करनी है तो इससे आपकी स्कीन बिल्कुल स्मूद बन जाएगी और बिल्कुल क्लियर हो जाएगी फिर हमारे को इस मसाज क्रीन से मसाज करने के बाद में वोश करके फिर हम पेक जो बना रहे हैं वो लगाना है तो चलिए अब मैं आपको पेक बनाने का तरीका बता रही हूँ यह पेक आप बना के जरूर देखिए और सरदी में लगाईए आपकी स्कीन बहुत ही स्मूर्थ और क्लियर हो जाएगी तो यहाँ पर मैंने दो टेबली स्पून बेसन लिया है और इसको मिक्स करेंगे हम और हाप टेई स्पून हम इसमें हल्दी लेंगे और एक टेबली स्पून मैंने यहाँ पर चंदन पाउडर लिया है और अब इन ती नोची जोको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और यह हमारा पेक रेडी है इसको अच्छी तरह से मिक्स करके हमारे को चरे पर लगाना है यह फेसपेक अल टाइप आफ स्कीन के लिए है और विंटर के लिए तो यह रहमार वस्ती है तो फ्रेड्स जल्दी से लगाईए इसको और बटाफ़ट मेरे चैनल को लिए आइक कर जी तेंक यू बाई बाई